बाबा हमको चार साल हो गया शादी किये वे अभी तक हमको बच्चा नहीं हुआ है बच्चा ये तो तुम कुदरत के नियम के खिलाब जा रहे हो बच्चा तुमको नहीं होगा तुम्री पतनी को होगा आरे बाबा हमरा कहने का भी मतलब वही है हमारी पतनी को बच्चा नहीं हो रहा है बाबा एक बात बताओ बच्चा तुम्री पतनी खीर खाती है हाँ हाँ बाबा खाती है उसमें किसमिश तो डालती होगी अगर डालती है तो कितना डालती है बाबा किसमिस तो डालती है लेकिन कभी गीन के नहीं डालती है वो तो ऐसे भी अंदाज पे डाला जाता है ने बाबा आरे यही तो गलती करते हो बच्चा है तुम लोग कोई भी काम किया जाता है प्लानिंग से किया जाता है और गीन कर किया जाता है अब अपनी पत्नी को बोलना कि खीर में दस किसमिस डाले लेकिन खाएगी एक भी नहीं यह याद रखना आरे बाबा जब किसमिस खाएगी नहीं तो डालेगी क्यों देखो बच्चा इसके पीछे कारण हम बताते हैं कि किस्मिस क्यों नहीं खानी है क्योंकि किस्मिस का जो कनेक्शन होता है वो किस्मत से होता है और अगर तुम्री पत्नी किस्मिस खाली तो तुम्रा और तुम्री पत्नी का किस्मत खड़ाब हो जाएगा तो अगर तुमको अपनी किसमत कड़ाप करनी है तो पत्नी को बुलना किसमिस खा सकती है और ये याद रखना कि अगर पत्नी दसो का दसो किसमिस खा गई तो बच्चा गदार पैदा होगा ठीक है बाबा हम आपके बात का पालन करेंगे और सुनो खाली इतना से ही नहीं होगा इन दोनों में से कोई भी चीज वो खाली तो किस्मत ख़ड़ाब हो जाएगा आरे ये तो बाबा तुमको बुर्बक बना रहे है ऐसा थोली मैं कोई कर सकता है खीर में से टूटा बचावल कौन खोड़ सकता है ये बुर्बक बना रहा है बाबा देखो बच्चा रास्ता में जब कुता भोके तो उसका बात पर ध्यान नहीं देना चाहिए तुमको जो बाबा दे रहे है ज्यान उसका कड़ो पालन बच्चा होगा एक के जगे बीस बच्चा होगा आरे बाबा आपका इतना हिम्मत हमको आप कुता बोलते है कुत्तों की तरह बॉंकोगे तो कुत्ते ही कहला होगे कार्टून की तरह बॉंकोगे तो कार्टून जद कहला होगे ठीक है ठीक है बाबा जैसा आप कहे है ना हम पालन करेंगे आपकी बात का तो बोलो खोकरी बाबा की जये खोकरी बाबा की जये खोकरी बाबा की जये बच्चे अगर तुमारी समस्या पूरी हो गई हो, तो अब मेरे ध्यान का समय हो रहा है अब हम एक किर्टन करेंगे और उसके बाद ध्यान में चले जाएंगे बोलो, खोकरी बाबा की जाए, खोकरी बाबा की जाए तुम मेरे दरबार में रोज आया करो माता तेक के पैसे चड़ाया करो बड़ी मुश्किल है बढ़ना बिजली का बिल है तुम्ही बताओ कैसे भरू